नमस्कार, मैं डॉक्टर संतोष आपका स्वागत करता हूँ आज के इस नए यूट्यूब के वीडियो में। हमारा जो सीरीज़ चल रहा है क्लिनिकल मटेरिया मेडिका का, उसमें आज हम बात करेंगे एलेंस की नोट के हेड सिम्टम के ऊपर। सर से रिलेटेड जितने भी सिम्टम्स है, की नोट सिम्टम मतलब हाईली प्रूवन, बहुत सारे जो लोगों पे पेशेंट पे प्रूविंग किया जाता है ड्रग का, तो इन सिम्टम्स में हाईली इफेक्टिव आता है जो जो दवाइयाँ, उसके ऊपर मैं बात करूँगा। और वो की नोट्स होते हैं, मतलब श्योर शॉट काम करेगा। ये सिम्टम अगर आ गया, जो जो दवाइयाँ मैं उसके हिसाब से बताऊंगा, पर्टिकुलर सिम्टम सर से रिलेटेड जितने भी सिम्टम्स श्योर शॉट काम करेगा और क्विकली काम करेगा, just like the allopathic medicine. तो आप इनको अच्छी तरह से देखिए, सबके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। सर से रिलेटेड जितने भी समस्याएं हैं, मोस्टली जो इम्पोर्टेंट है क्लिनिकली आते हैं, कुछ ऐसे पिकुलियर कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स हैं जो आपको कहीं पर नहीं मिलेगा। मैं कलेक्ट करके उनको यहाँ पर आपके सामने प्रेजेंट करूँगा स्लाइड्स के माध्यम से। तो आइए देखते हैं उस स्लाइड्स को, ताकि अच्छी तरह से आपको याद रह जाए। तो आइए देखते हैं वो टॉप के हेड की नोट सिम्टम्स सर से रिलेटेड वो बेस्ट मेडिसिन्स जानेंगे। सबसे पहला है great falling of hair after chronic headache और एट क्लाइमेक्ट्रिक पीरियड, मतलब तेज़ी से बाल गिरता है ख़ास करके सर दर्द के बाद, जिनको कंटिन्यूसली रहता है, क्रॉनिक मतलब कंटिन्यूसली रहता है, और एट क्लाइमेक्ट्रिक मतलब जिन औरतों का पीरियड्स बंद हो चुका है, ठीक है, तो उनमें बहुत ज़्यादा बालों का गिरना सेपिया का मुख्य लक्षण है, सेपिया दे सकते हैं आप। नेक्स्ट है headache as if a tornado in the head, as if head has been blown into pieces. Tornado आपको पता होगा, जैसे स्पायरल की तरह टर्न होके आता है एक बवंडर, और वैसे ही सरदर्द अगर बवंडर की तरह होता है और ऐसा लगता है कि मानो वो बवंडर आकर हमारे सर को उड़ा लेगा और खंड खंड कर देगा उसको, तो इस तरह का भयानक जो सरदर्द होता है वो आपको कार्बो एनिमालिस में मिलेगा, है ना। बहुत ही स्पेसिफिक चीज़ है कार्बो एनिमालिस। नेक्स्ट जो है headache as if a rubber band were stretched tightly over the forehead. सामने माथे की चारों तरफ एक रबर बैंड जैसे टाइटली बैंड बैंडेज किया हुआ है, मतलब बंधा हुआ हो, ऐसा फील होता है। एक रबर बैंड बंधा हुआ ऐसा फील होता है। कुछ इंपॉर्टेंट दवाइयाँ हैं जैसे कि कार्बोलिक एसिड, जेल्सिमियम, प्लाटिना और सल्फर। ये इसलिए महसूस होता है कि वहाँ पर जकड़न होता है, इन्फ्लेमेशन बहुत ज़्यादा होता है, और ये इसका कारण कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो अगर पेशेंट बोले ऐसा मुझे महसूस होता है कोई रबर बैंड बंधा हुआ, तो ये दवाइयों में से आप सिलेक्शन करके दे सकते हैं।
नेक्स्ट आता है eating a little too much cause headache. थोड़ा सा भी ज़्यादा खा लो तो सरदर्द होना। नक्स मॉस्चाटा में ये लक्षण है। नक्स मॉस का बहुत ही बढ़िया सिम्टम है। ये कारण क्यों होता है कि ज़रा सा ज़्यादा खा लेने पर गैस बन जाता है और ये गैस जब बहुत ज़्यादा बनता है पेट के ऊपरी तरफ धकेलता है और वो सर्कुलेशन बंद होता है और सर में जितना वो, अ, प्रेशर पैदा करेगा, खून प्रॉपर तरीके से नहीं पहुंचेगा, सर दर्द ज़्यादा होगा। तो गैस रिलेटेड अगर हेडेक थोड़ा सा भी ज़्यादा खा लो, नक्स मॉस बहुत ही बढ़िया मेडिसिन है उसके लिए। Headache in the occiput which is very heavy and lease. Occipital region में, सर के पीछे की तरफ ऑसिपिटल रीजन में बहुत ज़्यादा हैवीनेस, भारीपन महसूस होना है, कि लिड जैसा भारीपन, आ, कुछ रख दिया उसमें, इस तरह का भारीपन महसूस होना पेट्रोलियम का एक खास लक्षण है। आप पेट्रोलियम उनको दे सकते हैं जिनको ये सरदर्द की शिकायत के साथ स्किन का भी प्रॉब्लम हो, खास करके dryness of the skin, body में कहीं पर भी ड्राइनेस हो, एसिडिटी हो और उसके साथ अगर सरदर्द होता है और ये पर्टिकुलर लक्षण होता है तो पेट्रोलियम उसका स्पेसिफिक दवाई देगा। पेट्रोलियम स्किन के लिए एक अव्वल दर्जे का दवाई है, चूँकि खास करके विंटर सीजन में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट है, headache of student, teachers and overworked businessman. जो स्टूडेंट्स, टीचर्स एंड बिजनेसमैन ज़्यादा सोचते हैं, जिनको मेंटल वर्क बहुत ज़्यादा होता है, स्ट्रेस बहुत ज़्यादा होता है, उनमें सरदर्द अक्सर देखा जाता है। तो उन जैसे लोगों के लिए पिक्रिक एसिड करके एक मेडिसिन आता है, वो बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। ये स्पेसिफिक मेडिसिन हैं जो आप क्विकली उस चीज़ को रिलीफ करने के लिए आप दे सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया मेडिसिन है पिक्रिक एसिड इन लोगों के लिए जो यहाँ पर लिखा हुआ है। यहाँ पर सात नंबर वाला पॉइंट में आप देख सकते हैं, headache always hungry during amelioration while eating. खाने से उनका जो सरदर्द होता है हमेशा होता रहता है। कब होता है? जब भूख ज़्यादा लगती हो। ये स्पेसिफिक पॉइंट आप याद रखना, भूख अगर लगती है तो सरदर्द ज़्यादा होता है। कैसे आराम मिलता है? खाने के बाद तुरंत उसको आराम मिल जाता है। ये स्पेसिफिक पॉइंट मिलेगा आपको एनाकार्डियम में, सोराइनम में और कैलिफॉस में। ये तीन इंपॉर्टेंट मेडिसिन आप याद रखना। सरदर्द खाने के बाद उनको आराम मिलता है, भूख में सरदर्द बहुत ज़्यादा होता है। ये पेशेंट आपको बोलेगा, इनका आप याद रख लेना। नेक्स्ट है headache from too much thinking, too close application और अटेंशन। सरदर्द कब होता है? बहुत ज़्यादा सोचने से। किसी चीज़ को अगर बहुत ज़्यादा हम सोचें, उसके ऊपर एनालिसिस करें, उसका रिसर्च करें किसी चीज़ के ऊपर, चाहे वो फेमिलियर मैटर हो, नॉन फेमिलियर, ऑफिशियल मैटर हो, किसी चीज़ के ऊपर ज़्यादा अगर हम फोकस करते हैं तो दिमाग में एक तरह का कन्फ्यूज़न होता है और उसके रिलेटेड हेडेक होता है। ठीक है, तो उस चीज़ों के लिए साबाडिला और अर्जेंटम नाइट्रिकम बहुत ही बढ़िया काम देता है। अगर बहुत ज़्यादा किसी चीज़ को हम फोकस करके अटेंशन दे के सोचते हैं तो बोले ना वो दिमाग ख़राब हो जाता है, सर दर्द हो रहा है, तो ये दोनों स्पेसिफिक है। Coldness of the vertex with headache, sir दर्द होगा लेकिन सर को, सर के ऊपर जो टॉप वाला हिस्सा वर्टेक्स बोलते हैं उसको, उसको छूने पर ठंडा महसूस होना, चाहे वो पेशेंट खुद फील करे, वो ऑब्जेक्ट हो या सब्जेक्टिव हो, मतलब कोई दूसरा इंसान उसको महसूस करे या फिर पेशेंट खुद महसूस करे, ऐसा बोले कि ऐसा लगता है कि मेरे सर टॉप का हिस्सा ठंडा लग रहा है, एकदम ठंडा लग रहा है, तो सेपिया और वेराट्रम एल्बम बहुत ही स्पेसिफिक दवा है, इस पर्टिकुलर लक्षण के लिए बहुत ही पिक्यूलियर है, आप इसको याद रखना, केस टेकिंग में ज़रूर आएगा। नेक्स्ट उसका अपोजिट है हीट ऑफ the vertex, sir की जो ऊपर हिस्सा है जहाँ कोल्ड फील होता था पहले के दवाई में, यहाँ पर गर्म महसूस होता है, हीट महसूस होता है, ऐसा लग रहा है कि कहीं आग लग गया और सर के ऊपरी हिस्से में जलन महसूस होता है। कैल्केरिया कार्ब, ग्राफाइटिस और सल्फर, ये तीनों एंटीसोरिक रेमेडीज बहुत ही हाईली इफेक्टिव है इस चीज़ के लिए कि हीट ऑफ द वर्टेक्स, अगर सिम्टम आए तो आप इनमें से यूज़ करिए, क्विकली रिलीफ करेगा। नेक्स्ट आता है headache at sunrise, at it the highest at noon, declines in sunset. सरदर्द कब ज़्यादा होता है? शुरू होता है सूरज उदय होने के साथ, दोपहर तक बढ़ता है और शाम तक ठीक हो जाता है। स्पाइजिलिया, नेट्रोम्यूर, टबाकम, ग्लोनोइन, कालमिया, ये सूरज के साथ चलता है हेडेक। नेक्स्ट है sweat on the face on a small spot only while eating. खाते समय पसीना आता है फेस में, चेहरे पे एक पर्टिकुलर स्मॉल स्पॉट पे, ये बहुत ही पिकुलियर लक्षण है, आप याद रख लेना, इग्निशिया का ये लक्षण है, ठीक है। नेक्स्ट आता है puberty, acne in anaemic girls with vertex headache. Puberty के समय जब मुहासे आते हैं, जो एनीमिक गर्ल्स होते हैं जिनमें खून की कमी होती है, उनमें अगर सर के ऊपरी हिस्से में दर्द होता है तो कैल्केरिया फॉस एक बहुत ही स्पेसिफिक मेडिसिन है।
तो ये था आज का वीडियो स्लाइड्स के माध्यम से। I hope so कि आपने देखा होगा और अच्छी तरह से इसको याद रख लीजिए। सर से रिलेटेड जितने भी केसेस आए आपके पास, बहुत अच्छी तरह इनको याद रख लेना, क्विकली काम करेगा और फेल्योर नहीं होगा। तो ये की नोट्स वाला जितने भी वीडियोस है आप अच्छी तरह देखिए शुरुआत से लेकर अंत तक, एक एक वीडियो महत्वपूर्ण है आपके लिए। ऐसे ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए और सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जो है उस पर ज़रूर क्लिक करिए ताकि जब भी नया वीडियो मैं अपलोड करूँ तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिले। दोनों चैनल्स में बने रहिए, doctor Santosh health care international जो मेरा नया चैनल है और ये पुराना चैनल है Dr. Santosh Kumar Padhy. बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।